हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो मा यूटूब चैनल एडवांस एक्सल की सीरीज में आज हम सिखेंगे एंप्लोई की जो अटेनेट सीट है वो कैसे प्रिपेर की जाती है जिसमें एंट्री टाइम दिया हुआ है नौ बजे का नाइन ओ क्लॉक का है और एंप्लोई इन होता है 9.15 पे उसका स्टीटस चेक करना है प्रेजेंट है लेट है और कितना मिनट लेट है ये चीज़े हम देखेंगे और नेम पे रिस्टिक्शन लगाएंगे मुबाइल पे रिस्टिक्शन लगाएंगे अभी देखें हमने ये कंपनी का ये रूल है कि कोई भी इंप्लोई आता है उसका आने का टाइम नो बजे है और 15 मिनट तक लेट काउंट नहीं किया जाएगा 15 मिनट के बाद अगर 16 मिनट पी हो जाती है तो लेट कंसेडर किया जाएगा और एक घंट के बाद कोई एंट्री नहीं जी जाएगी तो देखी अगर एक घंटा लेट हो जाता है तो कि माल लेजी हमने यह एंपलोई 9 15 पे आया है हमने इसको कर दिया 9 13 पे आया एंटर किया तो यहां से हमें पता लग रहा है कि यह 15 मिनट लेट है 15 मिनट पता फिप्टी मिनट एलाउड थी तो उसके कोडिंगे कितने मिन लेट है 15 तो अगर हमें एक्जेक्ट दिखना होगा तो इसको हम बाद में देखते हैं कैसे निकालेंगे अकर कोई इंपलोई 10 बजे की बाद एंटर करता है 10 ओं क्लोग और वो आता है 10 पर दो मिनट पर 10 टू आता है क्योंकि एक गंटे तक ही कंपनी में लेटल आउट है तो यहां पर सिस्टम देगा एक अलर्ट मैसेज आएगा यहां पर कि यू आर्टू लेट नो एंट्री कि आप बहुत जादा लेट हो आपको पर्मेशन नहीं दी जाएगी हम इसे कैसे बनाते हैं ऐसे-गर हम नेम किज़ यह पर कुई नमबर टाइप करेंगे तो भी एकसेप्ट नहीं करेंगा ओनली टेक्स्ट ऑलाउट तो यहां भी मैसेज आ जाते हैं ओली नुमेरिक डेटा टेंड डिजित नम्मर रिलाट ट्राइए अगे देखते हैं हमसे कैसे बनाते हैं हमने एक स्ट्रक्चर बना लिया है जिसमें डेट एंटर करा दिया है अंटरी टाइम है आँट टाइम है इन टाइम प्रिस्टिक्शन लगाएंगे नेम पर लगाएंगे भी मूबयल्स पर लगाएंग और यहां पर फॉोमला Gaming से स्टेटर सोथ लिदेटर्स निसकालेंगे तो देखे कैसे करते हैं अथि तो सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे इनको डेटा वेलिडेशन पर जाएंगे वो डेटा वेलिडेशन में जाने की बाद एलाव के अंदर अभी एनी वैल्यू आ सकती है तो हम यहां पर कस्टम कस्टम में जाके यहां पर एक फूमल लगाएंगे कि इस टेक्स्ट इस टेक्स सफोंचीन क्या करता है तक से तो अलॉब करेगा और नॉं टेक्सट वैल्यों थूश़क्ण पर किन नहीं देगा इस टेक्स्ट और हम ने किस सैल का नमटा दिया वी डिफाइव और इस से क्या किया गो कीसब दिया आप देखिए यहां पर अगर मैं कोई नुमेरिक डेटर डालूगा तो परमेशन नहीं देगा और कोई ऐसा डेटर डालते हैं तो उसे लिए ले गाई तो देखिए तो इस तरह से हम डेटर यहां पर डाल सकते हैं तो यह हमने कुछ रिकोर्ड से एंटर करा देखिए तो यहां पर अगर हमें टाइप करना है कि only text value allowed तो इसकी message के लिए हम alert box में जाएंगे यहां पर alert डाल सकते हैं यह बोर्निंग डाल सकते हैं यहां पर मैंने डाल दिया alert message और यहां हमने डाल दिया only text is allowed तो यह हमने लिख दिया try again ओके इतना ही लिख दिया हमने तो जब हम इसमें numeric data एंटर करेंगे तो message आएगा only text is allowed अब mobile पर लगाते तो mobile पर हम कुछ ऐसे restriction लगाना चाहते हैं only 10 digit mobile number, length भी 10 होनी चाहिए उसकी और text को भी allowed दिया होना चाहिए तो तीन formulas का mix-up हमें यहां पर करना पड़ेगा length के लिए length function और number को only numeric data allowed होना चाहिए तो उसके लिए is number function होगा और duplicate भी allowed दिया होना चाहिए इसके लिए county function देखते हैं कैसे data validation यहां पर गए हम custom validation के अंदर सबसे पहले हमने लगाया है यहां पर and क्योंकि multiple functions है तो हमें and को लगाना काफी जरूरी है तो सबसे पहले हम इसका length check किया length check जब हम करेंगे length कितना होना चाहिए 10 10 ही length होना चाहिए इसका second हम इसमें check करते हैं count if count if function क्या करता है duplication check करने के लिए हमने count if लगाया तो यहां से यहां तक का जो data है c5 से c9 से हमने freeze कर दिया और c5 को हमने यहां पर लिखा उसकी बात इसमे only duplicate values allowed नहीं है तो इसकी value 1 कर दी है देन अब हमें check करना है कि इसमें सिर्फ numeric data allowed है तो हम यह लिखेंगे is number is number हम यहां पर लिखेंगे और is number लिखने के बाद c5 टाला एंटर और उसके बाद हम जो final bracket है वो close करेंगे और यहां पर message लिखते हैं only numbers are allowed पहला message duplicate value not allowed second message हो गया third message हम इसमें डालते हैं length must be length must be 10 digits only तो यह हमने डाल दिया और फिर लिख दिया try again कि दोबारा से हम डाल दिया okay कर दिया अपर इसे तब भी error देगा तो हमें maximum कितना पड़ेगा यहां one two three four five six seven eight nine ten key allowed हो गया है इस तरह से हम डाल देते हैं तो इस तरह से हमने number डाल दिया मैं इसके जो formula हमने यहां पर लगाया है उसे में यहां पर paste कर रहा हूं ताचि उसको अच्छे से देख पाऊ तो जो भी formula मैंने लगाया है उसको देखिए हम यहां से देख लेते हैं कौन सा formula हमने लगाया था जो भी formula मैंने यहां पर लगाया था उसे में नीची type कर रहा हूं copy किया इसे तो उस formula को मैंने यहां पर paste कर दिया है यह फोमले हमने यूज किया जो काफी लंबा था बाकी छोटे फोमले थे अब हम रिस्टिक्शन लगाते हैं यहां पर टाइमिंग टाइमिंग रिस्टिक्शन यह कि एंप्लोई का टाइमिंग है आने का 9 to 10 एंप्लोई जो आएगा वो 9 से 10 के बीच में ही एंट्री होगी उस हमें टाइमिंग एंट्र कराना है तो हम टाइमिंग वाले प जाएंगे वो टाइमां इएंट्री होगी इसके बाद कोईंट्री एलावड नहीं है यहां exit लीम यह हमारा हो गया है और यहां पर एक message डाल देते हैं कि time must be between 9 to 10, you are too late यह हमने डाल दिया ओके तो यह हमारा हो गया है यहां पर अब देखते हैं हम इसने enter करके कि हमने यहां पर डाला 9 कोई candidate आता है 9 14 पर आया जिससे 00 कि यहां हमने डाल दिया यह है इसमें space देना है हमें space की जिसने यहां भी कुछ चैनल आ गया है यहां पर अलगा सा space देंगे तो इससे accept करिएगा तो 9 40 डाल दिया यह candidate था जो यह आया हमारा 10 15 पर आया जिससे तो यहां पर मैंसे जाजएगे कि आप काफी लेट हैं एक गंडी से ज्यादा लेट हैं आपको यू आटू लेट नोट अलाओ तो उसके बाद हम यहां पर इस तरह से हम टाइनिंग मेंसन कर सकते हैं कि यह नाइन उकलोक आया था बाकी के टाइमिंग भी में डाल देता हूं जल्दे से यह आया था हमारा नाइन कि प्रटिक पाइट प्याया है कि इसमें कि इसमें 9.45 यहां हमने डाल दिया 00 और अम फिर हमने डालां हुआ है हुआ है है तो आगे बढ़ते हैं हम है टाइनिंग एंटर करने की बाद अब दिकिए स्टेटर्स चेक करना है स्टेटर्स कैसे निकालना है कि स्टेटर्स यहां पर होगा एपसेंट तो लगे गाई नहीं है स्पाइब 5 है हमारा जिसमें 914 लिखा हुआ इसकी वेल्यू अगर बड़ी है किस से तो हम टाइम वेल्यू लगाएंगे यहां पर टाइम वेल्यू उसके अंदर अम टाइमिंग लेना है हमें हमें लेना है 915 से ज्यादा है तो इसका मतलब employee क्या है लेट है और जो दूसरा है वो time पे है यहाँ पे present हमने यह लगा है एंटर किया तो यहाँ पे देखिए you are entered too many arguments हमारा एक bracket लगाना रहेगा तो back bracket हम यहाँ पे bracket close करेंगे और एंटर करदेंगे यह present आ गया है क्योंकि 914 पे आया था उसके बाद बाकीज को अगर हम देखेंगे यहाँ पे देखिए यह 945 पे आया तो यह लेट हो गया है यह 915 पिल्ए ठोगे यह 845 परब क्यों ने ने आयरे व्यागा हम आप भार्मा allerdings फंक्चन लगानेे इपाद उसके अंदर in टाइम की मिनिट簡單 करेंगे उसमेंस कर देंगे फिस वीनिट फंक्चन लगाएंगे और उसमें से जो एंट्री टाइम की जो मिनट्स हैं उसे माइनस करेंगे तो यहां पे जो आउट्पूट आएगा वो टाइम आएगा और उसका हम फॉर्मेट चेंज कर देंगे नम्मर में जाके जन्र जिससे क्या होगा यहां पता लग जाएगा कि कौन कितना मिनट्स लेट है यह 40 मिनट्स जीरो मिनट्स एक 45 मिनट्स से यहां से हमें पता लग दिया है हमने देख सिखा कि एंप्लोई नेम पे रिस्टिक्शन कैसे लगाते हैं मूबाइल पे और एंट्री टाइम और इंट टाइम पे भी हमने यहां पे रिस्टिक्शन लगाया है कि दस बजे के बाद अलाउड न डेली एटेंडेंस सीट अगर हमें बनानी है जिस चुट टाइमिंग के साथ हमें बनानी है कि इसके बाद टाइमिंग के कोडिंग हमने से बनाया आई होप सबको समझ आया होगा if you like my videos share with friends and do subscribe my channel also press the bell icon to get notification of my all videos thank you for watching my video friends